Hi friends, quantum mechanics series के नेक्स्ट लेक्चर में आपका स्वागत है। uh, यहाँ पर भी हम लोग बेसिक Quantum Mechanics के नेक्स्ट सेक्शन, जहाँ पर हम लोग Photoelectric effect के बारे में, फोटोइलेक्ट्रिक फेनोमेना या थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे। uh, ये जस्ट देखिएगा ऑनर्स सिलेबस में एकदम स्टार्टिंग ही पार्ट है बेसिक Quantum Mechanics का। अच्छा, Photoelectric effect के बारे में हम लोग क्लास ट्वेल्थ में भी पढ़े हुए हैं। किसी भी बोर्ड में चले जाएं, किसी स्टेट बोर्ड में या सीबीएसई हुआ या आईएससी हो गया, सभी में ये Quantum Mechanics हम लोग का मतलब Photoelectric effect जो है या फोटोइलेक्ट्रिक थ्योरी है, तो बेसिक आइडिया है ही। तो उसके बाद हम लोग थोड़ा बहुत और रिवीजन कर लेंगे तो हमारे काम का हो जाएगा। अच्छा, इसके बाद वाले वीडियो में जैसे ये Photoelectric effect से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आईआईटी जैम में आते हैं, ठीक ना। अभी तक जो भी प्रीवियस ईयर है उसमें देखा हूँ कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं इस सेक्शन से आए हुए हैं। तो अगले लेक्चर में हम लोग वो कुछ प्रॉब्लम जो आईआईटी जैम में आए हुए हैं उनको हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और साथ ही साथ कुछ एक्सरसाइज भी आप लोग को दूंगा, वो ज़रूर आप लोग ट्राई करिएगा। तो आज के लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करते हैं Photoelectric effect. तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि मतलब मेन टारगेट हम लोग का है emission of electrons from metal surface. हम लोग जानते हैं कि मेटल सरफेस में फ्री और बाउंड दोनों इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन को इमिट करवाकर उनको एक डेफिनेट पाथ में मूव कराया जाए तो हम लोग इजीली करंट गेन कर सकते हैं, करंट हम लोग को मिल सकता है। तो शुरुआत से ही साइंटिस्ट जो भी थे उनका प्राइमरी टारगेट, प्राइमरी फोकस जो था वो था किसी तरह से इलेक्ट्रॉन सबको मेटल सरफेस से इमिट कराना। तो ये जो इलेक्ट्रॉन को मेटल सरफेस से इमिट कराना जो है वो मेनली दो स्टेप में होता है। फर्स्ट स्टेप क्या है कि जहाँ पर हम लोग को कोई भी एक मेटल सरफेस जो इलेक्ट्रॉन बंधे हुए रहते हैं तो जितना एनर्जी से बंधे रहते हैं उसको हम लोग वर्क फंक्शन कहते हैं, या इलेक्ट्रॉन को इमिट करवाने के लिए जो मिनिमम एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है उसको वर्क फंक्शन कहते हैं। तो सबसे पहला हम लोग का काम क्या है कि वर्क फंक्शन के बराबर या वर्क फंक्शन से ज़्यादा एनर्जी देना मेटल सरफेस को, ठीक है। अब क्या जो वो मेटल सरफेस के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे जो वर्क फंक्शन के बराबर होगा या वर्क फंक्शन से ज़्यादा होगा, और इसके बाद वो मेटल सरफेस को एस्केप कर जाएंगे। तो ये दो स्टेप्स होते हैं।
किसी भी मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए। वर्क फंक्शन हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स को मेटल सरफेस से बाहर निकालने के लिए जो मिनिमम एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है उसी को हम लोग वर्क फंक्शन कहते हैं। तो वर्क फंक्शन के बराबर या उससे ज़्यादा एनर्जी देना, उस एनर्जी को इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब करेंगे और उसके बाद मेटल सरफेस से बाहर निकल जाएंगे, ठीक ना। अब ये जो एनर्जी देने का प्रोसेस है, एनर्जी देने का जो सोर्स है, इसके आधार पर जो ये इलेक्ट्रॉन के इमिशन है वो चार प्रकार के होते हैं, चार तरह के होते हैं। जैसे फर्स्ट को हम लोग थर्मियोनिक इमिशन कहते हैं, जहाँ पर हम लोग हीट के एप्लीकेशन से, मतलब वो जो एनर्जी है वो इन फॉर्म ऑफ हीट देते हैं और हीट देकर मेटल के सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालते हैं। दूसरा है फील्ड इमिशन, जहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करके इलेक्ट्रॉन्स को मेटल सरफेस से बाहर निकालते हैं। और थर्ड है हम लोग का Photoelectric emission, जो इस सेक्शन में पढ़ेंगे, इस लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे, वो है कि बाई लाइट, लाइट के हेल्प से हम लोग इलेक्ट्रॉन्स को मेटल सरफेस से बाहर निकालेंगे। और नेक्स्ट है हम लोग का सेकेंडरी इमिशन। सेकेंडरी इमिशन क्या कहलाता है? जैसे मान लिया जाए कि इन तीनों प्रोसेस के द्वारा, थर्मियोनिक इमिशन या फील्ड इमिशन या Photoelectric emission के द्वारा कोई एक इलेक्ट्रॉन इमिट हुआ, ये मान लिया जाए मेटल सरफेस है, यहाँ से कोई एक इलेक्ट्रॉन इनमें से कोई एक प्रोसेस के थ्रू निकला बाहर, एस्केप करने की कोशिश कर रहा है, उसी समय ये एक दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ जाकर कोलाइड कर लेता है और आफ्टर कोलिजन ये भी निकल जाता है, ये भी निकल जाता है, तब इसको हम लोग सेकेंडरी इमिशन कहते हैं। यानी खुद निकलेगा और साथ ही साथ कोलिजन करके दूसरे इलेक्ट्रॉन को भी अब अपने साथ अगर लेके चला जाए तो उसको हम लोग सेकेंडरी इमिशन कहते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट सेक्शन में, नेक्स्ट स्लाइड में आ, इसको हम लोग कुछ इमेज के थ्रू हम लोग ये देखने की कोशिश करते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोग का है फील्ड इमिशन का, देखा गया एक मेटल सरफेस है, एक मेटल है, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया गया है जिसके वजह से इलेक्ट्रॉन्स जो है वो इमिट हो रहे हैं, ठीक ना, मेटल के सरफेस से। दूसरा हम लोग का ये थर्मियोनिक इमिशन है, जहाँ पर क्या किया गया है कि एक फिलामेंट है मेटल का, उसको हम लोग हीट दिए हैं और हीट देने की वजह से इससे मेट इलेक्ट्रॉन्स जो है बाहर की तरह निकल रहे हैं। और यहाँ पर हम लोग के सेकेंडरी इमिशन है, जहाँ पर देखा जा रहा है कि ये कोई हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन्स हो गया है या फ्री, मतलब हाई स्पीड इलेक्ट्रॉन्स, कोई कोई एक सोर्स से निकले हुए इलेक्ट्रॉन्स या एक जगह से निकले हुए इलेक्ट्रॉन्स आकर ये फ्री इलेक्ट्रॉन से कोलाइड करते हैं और इन इलेक्ट्रॉन्स को निकाल देते हैं और खुद भी निकल जाते हैं, तो उसको हम लोग कहेंगे सेकेंडरी इमिशन, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें, तीन बातें ये समझेंगे और इस सेक्शन में हम लोग Photoelectric emission को कवर करेंगे। तो Photoelectric effect या Photoelectric emission क्या है?
कि जब कोई एक मेटल सरफेस पर एक डेफिनेट फ्रीक्वेंसी, एक सुटेबल फ्रीक्वेंसी, सब फ्रीक्वेंसी पर आ, के लाइट को अगर गिराया जाए तो इलेक्ट्रॉन का एमिशन नहीं होता। एक डेफिनेट फ्रीक्वेंसी का लाइट ही प्रत्येक मेटल के लिए वो फ्रीक्वेंसी अलग-अलग होता है। उस फ्रीक्वेंसी का लाइट अगर मेटल सरफेस पे गिराया जाए तो वो मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स बाहर की तरफ इजेक्ट होते हैं, बाहर की तरफ निकलते हैं। तो इस फेनोमेना को ही हम लोग Photoelectric emission कहते हैं। ठीक है, तो when an electromagnetic radiation of suitable frequency incident on a metal surface, electrons are emitted from the surface. This phenomena is known as photoelectric effect. और जो इलेक्ट्रॉन्स जो इमिट होते हैं उनको हम लोग फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। जैसे यहाँ पर दिखाया गया है कि ये एक सुटेबल फ्रीक्वेंसी का लाइट इधर गिरा या कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव गिरा और ये इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ से इजेक्ट हो गया, बाहर की तरफ निकल गए। तो ये फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहलाएंगे और इस पूरे फिनोमेना को हम लोग Photoelectric effect के नाम से या Photoelectric emission के नाम से जानते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग कुछ बातें समझते हैं Photoelectric emission के बारे में। तो देखा गया कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का पूरा रेंज, यानी गामा से लेकर एक्सरे, एक्सरे से लेकर यूवी रे, वहाँ इसके अलावा विजिबल रे, इंफ्रारेड रे, ये सभी क्या करते हैं, Photoelectric emission शो करते हैं। बस मटेरियल इनके अनुसार होना चाहिए, जो मेटल सरफेस है वो इनके अनुसार होना चाहिए, तभी जाकर ये इलेक्ट्रॉन का इमिशन करेंगे, ठीक ना। और एक और बात है कि जितने मटेरियल्स भी हैं, मैक्स, मैक्सिमम जो भी मटेरियल्स हैं, जो भी मेटल्स हैं, आ, वो यूवी रे और एक्स रे के साथ Photoelectric emission शो करते हैं। मैक्सिमम मटेरियल्स ही, मेटल्स ही हम लोग का यूवी रे और एक्स रे के साथ Photoelectric emission दिखाते हैं। अच्छा, फिर अगर सोडियम लिया जाए, सोडियम मेटल लिया जाए, तो सोडियम क्या करता है कि अगर हम लोग का 5455 अंगस्ट्रॉम का वेवलेंथ का कोई भी रेडिएशन इन पर इंसिडेंट कराया जाए तो सोडियम जो है Photoelectric emission शो करता है। इसी तरह सीजियम जो है उस पर 6438 अंगस्ट्रॉम का कोई भी वेवलेंथ इंसिडेंट कराया जाए या इससे कम वेवलेंथ वाला भी अगर आ, कोई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इंसिडेंट कराया जाए तो सीजियम भी हम लोग का इलेक्ट्रो Photoelectric effect शो करता है। सोडियम के लिए भी यही 5455 अंगस्ट्रॉम या उससे कम वेवलेंथ का अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन या कोई भी रेडिएशन उस पर इंसिडेंट कराया जाए तो सोडियम Photoelectric emission शो करता है। अच्छा, Photoelectric effect के बारे में सबसे पहले एच हर्ट्ज ने इन 1887 में बताया था। देखिए ये स्टार्टिंग में ही हम लोग इनका ये पिक्चर दिया हुआ है।
हेनरिच रुडोल्फ हर्ट्ज, ठीक है। हर्ट्ज हम लोग पढ़े भी हैं, वो फ्रीक्वेंसी की यूनिट जो है वो हर्ट्ज के नाम पर ही है, ठीक ना। तो याद रखेंगे कि हर्ट्ज ने सबसे पहले Photoelectric effect के बारे में बताया था। इसके बाद अब हम लोग देखते हैं Photoelectric effect को सबसे पहले एक्सपेरिमेंटली लेनार्ड ने समझाने का कोशिश किया था 1899 में। और जो सेटअप उनको लिया था, जो सेटअप उन्होंने लिया था एक्सपेरिमेंट को बताने के लिए, उसको फोटो सेल कहा जाता है। ये एक तरह का हम लोग का फोटो सेल है या फोटो वोल्टेइक ट्यूब भी कह सकते हैं, फोटो ट्यूब भी कह सकते हैं, इस तरह का। तो यहाँ पर दो मेटल के प्लेट लगे हुए थे, इनको कैथोड एनोड में कन्वर्ट करने के लिए हम लोग क्या किए, एक यहाँ पर बाइसिंग वोल्टेज एक लगा दिए, ठीक ना। तो ये नेगेटिव प्लेट को इधर कनेक्ट कर दिया तो ये हो गया हम लोग का नेगेटिव यानी कैथोड हो गया, और ये पॉजिटिव हो गया यानी एनोड हो गया, ठीक ना। ये मिनिमम वोल्टेज एक लगाया गया जिसके थ्रू ये पॉजिटिव नेगेटिव हो पाए, ठीक ना। इस वोल्टेज का इफिशियंसी इतना नहीं है कि वो इस सरफेस से, इस प्लेट से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकाल सके, बस इसको नेगेटिव या पॉजिटिव करने के लिए लिया गया। इधर की तरफ एक हम लोग एमीटर कनेक्ट कर लिए, बहुत ही सेंसिटिव एमीटर कनेक्ट कर लिए। अच्छा, ये जो कैथोड और एनोड थे ये मेनली ऐसे मटेरियल्स लिए गए जो फोटो सेंसिटिव हो। Photo sensitive in the sense मतलब इनका वर्क फंक्शन कम हो और इन पर लाइट पड़े तो इलेक्ट्रॉन को इमिट करे। तो शुरुआती दौर में जब लाइट नहीं इंसिडेंट कराया गया, लाइट या कुछ भी नहीं इंसिडेंट कराया जा रहा था, तो देखा गया कि ये एमीटर जो है वो जीरो रेटिंग दे रहा है। अब कैथोड के ऊपर हम लोग क्या किए कि लाइट रे इंसिडेंट कराना शुरू किए। तो जैसे ही लाइट रे कैथोड के ऊपर पड़ा तो देखा गया कि ये एमीटर अब करंट इंडिकेट, करंट शो करना शुरू कर दे रहा है। फिर जैसे ही लाइट बंद कर दे रहे हैं, लाइट का आ, हम लोग इंसिडेंस इस पर रोक दे रहे हैं, वैसे ही एमीटर भी जीरो रीडिंग दे रहा है। तो इस एक्सपेरिमेंट से, इस ऑब्जर्वेशन से क्या पता चला, ये थोड़ा हम लोग समझने का कोशिश करते हैं। तो देखा गया क्या कि लाइट जैसे ही इस कैथोड पर गिरता है तो ये जो मटेरियल है यहाँ का वो Photoelectric emission शो करता है और यहाँ से इलेक्ट्रॉन इमिट होकर पॉजिटिव प्लेट यानी एनोड की तरफ जाते हैं। इसके बाद ये इलेक्ट्रॉन्स का एक क्लोज साइकिल इधर तरफ शुरू हो जाता है और इसके अपोजिट डायरेक्शन में हम लोग का कन्वेंशनल करंट जो है फ्लो करना शुरू कर देता है, ठीक ना। और जिस करंट के वजह से हम लोग का एमीटर रीडिंग दिखाता है या एमीटर हम लोग का शो करता है कि करंट पास कर रहा है, ठीक है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन, जो लाइट गिरने से इलेक्ट्रॉन इमिट हुए, उन इलेक्ट्रॉन को फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं, और जो करंट यहाँ पर डेवलप हुआ उसको फोटो इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। और इस पूरे फेनोमेना को ही हम लोग Photoelectric emission या Photoelectric effect के नाम से जानते हैं। ओके, तो ये थोड़ा हम लोग अच्छे से समझ के रखेंगे। अब नेक्स्ट इस एक्सपेरिमेंट से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे पहला है वर्क फंक्शन, इसको हम लोग फाई से लिखते हैं। वर्क फंक्शन क्या कहलाता है कि आ, किसी भी एक मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स को इमिट कराने के लिए या Photoelectric emission को स्टार्ट करने के लिए जो मिनिमम एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है उसी को वर्क फंक्शन कहते हैं। जैसे एक इलेक्ट्रिक बल्ब है, उसको जलाने के लिए जितना मिनिमम वोल्टेज ज़रूरत पड़ेगा वही एक तरह का उसके लिए वर्क फंक्शन हो गया, ठीक ना। तो उसी तरह किसी एक मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए या Photoelectric emission को स्टार्ट करने के लिए जो मिनिमम एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है उसी को हम लोग वर्क फंक्शन के नाम से जानते हैं। ये वर्क फंक्शन जो है वो अलग-अलग मेटल के लिए अलग-अलग होता है, जैसा मेटल रहेगा उसके हिसाब से वर्क फंक्शन भी अलग-अलग होगा। अच्छा, अब जो हम लोग लाइट गिरा रहे हैं उसका इतना मिनिमम फ्रीक्वेंसी जिससे वर्क फंक्शन मिल जाए, मतलब जो लाइट हम लोग का इंसिडेंस करवा रहे हैं इमिशन के लिए, उसका मिनिमम फ्रीक्वेंसी जिसको इंसिडेंस कराने से वो मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स का इमिशन स्टार्ट हो जाए, मतलब एनर्जी जो है वो वर्क फंक्शन के बराबर मिल जाए, उसको हम लोग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं, ठीक ना। तो वो मिनिमम फ्रीक्वेंसी जो किसी मेटल सरफेस पर गिराने से मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन्स का इमिशन स्टार्ट हो जाता है, Photoelectric emission स्टार्ट हो जाता है, या दूसरे भाषा में कहा जाए तो वर्क फंक्शन के बराबर एनर्जी मिल जाता है, उस फ्रीक्वेंसी को हम लोग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कहते हैं। अच्छा, अब स्टॉपिंग पोटेंशियल अच्छे से समझते हैं। जैसे आ, ये हम लोग जानते हैं कि एनोड क्या है, पॉजिटिव है। अगर इसको नेगेटिव कर दिया जाए तो इलेक्ट्रॉन्स इधर नहीं ना आ पाएंगे, इलेक्ट्रॉन यहीं से अपना डायरेक्शन, मतलब इस प्लेट की तरफ इलेक्ट्रॉन का फ्लो बंद हो जाएगा। तो एनोड को दिया गया ये the minimum negative potential given to the anode of a photocell, या फोटोसेल या फोटोवोल्टेइक सेल, या जो हम लोग एक्सपेरिमेंट में जो सिस्टम लिए उसके एनोड को दिया गया वो मिनिमम नेगेटिव पोटेंशियल जिसके वजह से Photoelectric करंट जो है वो जीरो हो जाता है, उसी को हम लोग स्टॉपिंग पोटेंशियल या कट ऑफ पोटेंशियल कहते हैं, ठीक ना।
एनोड को दिया गया वो मिनिमम पोटेंशियल जिस पर फोटो इलेक्ट्रिक करंट का वैल्यू जीरो हो जाए उसको हम लोग स्टॉपिंग पोटेंशियल के नाम से जानते हैं। तो हम लोग जानते हैं कि यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन्स इमिट हो रहे हैं वो एक मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी लेकर ही कैथोड से एनोड की तरफ जा रहे हैं। तो इधर की तरफ अगर हम लोग पोटेंशियल अप्लाई करेंगे तो दैट पोटेंशियल के लिए जो वर्क डन होगा या जो एनर्जी होगा वो must be maximum kinetic energy के इक्वल होगा, तभी जाके इलेक्ट्रॉन रुक पाएंगे, इलेक्ट्रॉन का फ्लो स्टॉप हो पाएगा। इसी कारण ये जो इलेक्ट्रॉन, जो इमिटेड इलेक्ट्रॉन्स हैं उनका मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है वो स्टॉपिंग पोटेंशियल के लिए जो एनर्जी हो रही है या जो वर्क डन हो रहा है उसके इक्वल होता है, ठीक ना। तो हम लोग जानते हैं कि ये, अ, एनर्जी या work done in terms of potential क्या होता है, चार्ज इनटू वोल्टेज। तो इलेक्ट्रॉन के लिए ई, पोटेंशियल भी, स्टॉपिंग पोटेंशियल भी जीरो, तो ये एनर्जी हो गई E V zero, for stopping potential. तो ये जो काइनेटिक एनर्जी का मैक्सिमम वैल्यू होगा वो मस्ट बी इक्वल टू होगा ई वी जीरो के, तभी जाके इलेक्ट्रॉन का एमिशन रुकेगा, ठीक है। तो यही यहाँ पर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी जो है वो E V zero work done for electron volt या, अ, जो potential energy due to stopping potential जो होगा वो इक्वल होगा, तभी जाके इलेक्ट्रॉन का एमिशन रुकेगा। फोटो इलेक्ट्रॉन्स हम लोग समझे ही, Photoelectric emission में जो इलेक्ट्रॉन्स इमिट होते हैं या सुटेबल फ्रिक्वेंसी का लाइट जब कोई मेटल सरफेस पर पड़ता है तो जो इलेक्ट्रॉन्स इमिट होते हैं उन्हीं को हम लोग फोटो इलेक्ट्रॉन्स के नाम से जानते हैं। अब आ जाते हैं कि इस एक्सपेरिमेंट से हम लोग को क्या-क्या इन्फरेंस मिले। तो, अ, क्या-क्या इन्फरेंस मिला ये थोड़ा हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहली बात, अ, हम लोग को पता चला कि Photoelectric effect क्या है, एक इंस्टेंटेनियस फेनोमेना है। इंस्टेंटेनियस कहने का मतलब क्या कि जैसे ही मेटल सरफेस पर लाइट गिरा, मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन का एमिशन स्टार्ट हो गया। टाइम लैग बहुत कम होता है, ठीक ना। अ, ten to the power minus six second to ten to the power minus eight second के रेंज में होता है, जो बहुत ही कम है। मतलब इलेक्ट्रॉन, अ, लाइट के गिरने और इलेक्ट्रॉन के एमिशन में ten to the power minus six second to ten to the power minus eight second का गैप रहता है, जो बहुत ही नेग्लिजिबल, मतलब बहुत ही कम है। इसी कारण इसको हम लोग इंस्टेंटेनियस फेनोमेना कहते हैं। अच्छा, फिर हम लोग एक और बात देखें कि थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी का लाइट अगर इंसिडेंट कराया जाए तो कोई भी फोटो इलेक्ट्रॉन का इमिशन नहीं होता है, फोटो इलेक्ट्रिसिटी या Photoelectric effect देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि ये जो strength of photoelectric current है, कितना ज़्यादा या कितना कम फोटो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होगा वो डिपेंड करता है इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट लाइट पर, जो लाइट गिर रही है उसके इंटेंसिटी पर। जितना ज़्यादा इंटेंसिटी का लाइट हम लोग लेंगे फोटो इलेक्ट्रिक करंट उतना ही ज़्यादा मिलेगा।
अच्छा, और बात है कि maximum kinetic energy of emitted electrons जो होता है वो केवल फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है, इंटेंसिटी पर नहीं। देखा गया यहाँ पर ग्राफ में दिखाया गया कि इंटेंसिटी बढ़ाते जा रहे हैं लेकिन काइनेटिक एनर्जी फिक्स्ड रह रहा है, कोई चेंज नहीं हो रहा है। जबकि फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जा रहे हैं तो देख रहे हैं कि काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ते जा रहा है आफ्टर स्टॉपिंग ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी तक कोई इलेक्ट्रॉन का इमिशन नहीं होता है। जैसे ही फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को क्रॉस करना शुरू करता है, काइनेटिक एनर्जी लीनियरली बढ़ना शुरू कर देती है। ओके, ये हम लोग याद रखेंगे कि थ्रेशोल्ड के नीचे कोई भी इमिशन, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के नीचे कोई भी इमिशन नहीं होता है, इसी कारण यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी भी जीरो है इलेक्ट्रॉन का। जैसे ही थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को फ्रीक्वेंसी क्रॉस, क्रॉस किया, काइनेटिक एनर्जी बढ़ना शुरू हो गया, ठीक ना। तो ये याद रखेंगे। नेक्स्ट क्या है कि ये फोटो इलेक्ट्रिक करंट और पोटेंशियल का, एनोड पोटेंशियल का ग्राफ प्लॉट किया गया है। ये भी याद रखेंगे कि जैसे हम लोग एनोड पोटेंशियल बढ़ाते जाएंगे, स्टॉपिंग पोटेंशियल से बढ़ाना अगर शुरू करेंगे तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी धीरे-धीरे बढ़ना शुरू होता है और उसके बाद एक डेफिनेट स्ट्रेंथ के बाद, एक डेफिनेट टाइम के बाद ये कांस्टेंट हो जाता है, ठीक है, सेचुरेट हो जाता है करंट, ठीक ना। यहाँ पर ये दिखाया गया है कि दो अलग-अलग इंटेंसिटी लिया गया है, जैसे I one और ये आई टू। तो, अ, स्टार्ट एक जगह से होता है, मतलब photoelectric current, uh, same point of stopping potential से बढ़ना शुरू करता है, अ, लेकिन क्या जब इंटेंसिटी ज़्यादा रहे तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी ज़्यादा मिलता है और इंटेंसिटी कम रहे तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट कम मिलता है, ठीक ना। लेकिन दोनों एक डेफिनेट टाइम के बाद कांस्टेंट हो जाते हैं, ठीक है, ये याद रखेंगे। नेक्स्ट है क्या, स्टॉपिंग पोटेंशियल जो है वो इंटेंसिटी पर नहीं डिपेंड करता है। Stopping potential intensity of incident light पर नहीं डिपेंड करता है, लेकिन क्या ये इंटेंसिटी बढ़ाने से करंट बढ़ता है, ये हम लोग समझे ही, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल अनचेंज्ड रहता है, ठीक ना। स्टॉपिंग पोटेंशियल इंटेंसिटी पर नहीं डिपेंड करता है। इंटेंसिटी बढ़ाएंगे तो केवल फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगा, लेकिन स्टॉपिंग पोटेंशियल में कोई चेंज नहीं होगा। अच्छा, लेकिन एक, अ, डेफिनेट इंटेंसिटी का रेडिएशन लिया जाए तो उस समय स्टॉपिंग पोटेंशियल जो है फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है। फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ाया जाए तो स्टॉपिंग पोटेंशियल भी बढ़ता है, ठीक है। ये याद रखेंगे कि स्टॉपिंग पोटेंशियल जो है वो इंटेंसिटी पर डिपेंड नहीं करता, वो डिपेंड करेगा केवल फ्रीक्वेंसी पर। फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो स्टॉपिंग पोटेंशियल ही बढ़ेगा और इंटेंसिटी घटाए या बढ़ाए उससे स्टॉपिंग पोटेंशियल पर कोई अंतर नहीं पड़ता। यहाँ पर एक ग्राफ के थ्रू, थ्रू दिखाया गया है फ्रीक्वेंसी और स्टॉपिंग पोटेंशियल का नेचर। तो जैसे ही ये फ्रीक्वेंसी हम लोग का थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को क्रॉस करता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल इंक्रीज करना शुरू कर देता है। फ्रीक्वेंसी जैसे बढ़ाएंगे स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ते चला जाएगा।
ठीक है। तो ये बात अच्छे से समझ के हम लोग रखेंगे। अब हम लोग देखेंगे कि क्लासिकल फिजिक्स जो है या क्लासिकल थ्योरीज जो है वो Photoelectric effect को एक्सप्लेन करने में कहाँ तक फेल रही हैं, क्या समस्याएँ आई हैं, किन वजह से क्लासिकल थ्योरी के द्वारा हम लोग Photoelectric effect को एक्सप्लेन नहीं कर पाए। तो सबसे पहली बात हम लोग लास्ट पॉइंट से बढ़ते हैं। हम लोग देखें क्या कि क्लासिकल थ्योरी में हम लोग पढ़े हैं कि kinetic energy of emitted electrons जो होते हैं वो इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन पर डिपेंड करता है क्लासिकल थ्योरी के हिसाब से। यानी जितना इंटेंसिटी बढ़ेगा काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ना चाहिए, इंटेंसिटी घटे तो काइनेटिक एनर्जी भी घटना चाहिए। लेकिन हम लोग यहाँ पर अपने ये से देखें हैं कि इंटेंसिटी का एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन ये था, एक्सपेरिमेंट के आधार पर ये सब ग्राफ प्लॉट किए गए। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि इंटेंसिटी का काइनेटिक एनर्जी से कुछ लेना देना नहीं है, ठीक ना। काइनेटिक एनर्जी इंटेंसिटी पर इंडिपेंडेंट रहती है। तो यहाँ पर हम लोग का क्लासिकल थ्योरी जो है वो फेल कर गया, क्लासिकल थ्योरी इस चीज़ को एक्सप्लेन नहीं कर पाया। सेकंड देखते हैं हम लोग क्या कि क्लासिकल थ्योरी क्या कहता है कि अगर मान लिया जाए कि किसी मेटल सरफेस पर अगर लाइट पड़ता है या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इंसिडेंट करता है तो इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी एब्जॉर्ब करने के लिए, जो मेटल सरफेस के इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको एनर्जी एब्जॉर्ब करने के लिए कुछ टाइम चाहिए। कुछ टाइम के अंदर वो एनर्जी एब्जॉर्ब करेंगे, उसके बाद वो मेटल सरफेस से बाहर निकलेंगे, ठीक ना। यानी कुछ टाइम लैग हम लोग को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर हम लोग देखें एक्सपेरिमेंटली कि जैसे ही लाइट वो कैथोड पर गिर रहा है वैसे ही इलेक्ट्रॉन का इमिशन स्टार्ट हो जा रहा है, ठीक ना। कोई टाइम लैग नहीं रहता है, ठीक ना। यहाँ पर हम लोग देखें कि जैसे ही ये कैथोड के ऊपर हम लोग लाइट गिरा रहे हैं, लाइट इंसिडेंट करा रहे हैं, वैसे ही क्या हो रहा है कि जैसे ही लाइट इंसिडेंट करा वैसे यहाँ ये इन करंट इंडिकेट करना शुरू कर दे रहा है। लाइट जैसे ही स्टॉप कर रहे हैं ये करंट का रीडिंग भी जीरो दिखाने लग रहा है, ठीक ना। यानी इंस्टेंटेनियस फेनोमेना है जो यहाँ पर भी हम लोग देखें। हम लोग बोल रहे थे कि time lag ten to the power minus six second to ten to the power minus eight second तक रहता है। तो ये टाइम लैग जो है इसको एक्सप्लेन करने में क्लासिकल थ्योरी का फेलियरिटी देखने को मिला। और थर्ड नंबर है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की बात। क्लासिकल थ्योरी कहता है कि किसी मेटल सरफेस पर कोई भी फ्रीक्वेंसी का लाइट अगर गिराया जाए तो उससे Photoelectric emission होना चाहिए। लेकिन हम लोग देखें कि यहाँ पर जो कोई भी लाइट गिराया जाए, जो कोई भी फ्रीक्वेंसी का लाइट गिराया जाए तो इमिशन नहीं होगा। एक डेफिनेट फ्रीक्वेंसी का ही लाइट चाहिए जिसके वजह से ये मेटल जो है, जो प्लेट जो लिया गया है उसके वर्क फंक्शन के बराबर एनर्जी आ जाए, तो जो फ्रीक्वेंसी गिरे that frequency must be equals to the work function of the metal, तभी जाकर ये इलेक्ट्रॉन का इमिशन स्टार्ट करेगा। अगर उस फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी का लाइट इस पर गिराया जाए तो Photoelectric effect नहीं होगा या इलेक्ट्रॉन का इमिशन उस मेटल सरफेस से नहीं होगा। तो इन तीन बातों को एक्सप्लेन करने में हम लोग का क्लासिकल थ्योरी फेल कर गया। बाद में आइंस्टाइन ने प्लैंक का जो थ्योरी था उसको यूज़ करके, प्लैंक्स का थ्योरी जो हम लोग पिछले दो लेक्चर में पढ़े हैं, उसको यूज़ करके Photoelectric effect को क्वांटम मैकेनिकली एक्सप्लेन करने का कोशिश किया। आइंस्टाइन ने बोला कि जब मान लिया जाए कि कोई एक फोटोन जिसका एनर्जी एच न्यू है वो किसी मेटल सरफेस पर गिरता है तो उसका एनर्जी जो है वो दो वे में खर्च होता है, ठीक ना। जैसे मान लिया जाए एच न्यू एनर्जी लेकर कोई एक फोटोन किसी एक मेटल सरफेस पर इंसिडेंट कर रहा है तो उसका एनर्जी दो वे में खर्च होता है। फर्स्ट क्या है कि a part of the energy is used to overcome the surface barrier and come out of the metal surface. This part of energy is called work function. First क्या है, वो इलेक्ट्रॉन जिस सरफेस बैरियर से बंधा हुआ है, जिस एनर्जी से बंधा हुआ है मेटल सरफेस पर, उसको लूज करना, उसको लूज करने के लिए जो मिनिमम एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है उसी को वर्क फंक्शन कहते हैं। तो ये पहला पार्ट जो है वो वर्क फंक्शन में यानी एच न्यू जीरो में खर्च हो जाता है, ठीक है। और सेकेंड पार्ट क्या है कि the remaining part of energy is use to give a velocity v to the emitted electron. Second part क्या होता है कि वो जो मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन जो लूज हो गए या सरफेस पर बाहर आ गए, जो इमिट होना स्टार्ट किए, उनको एक मिनिमम एनर्जी, मिनिमम वेलोसिटी देना ताकि वो मेटल सरफेस से बाहर की तरफ निकल पाए, ठीक। तो तो this is equals to the maximum kinetic energy of the photo electrons where m is the mass of the electron. मतलब इलेक्ट्रॉन्स को बाहर निकालने के लिए, मेटल सरफेस से बाहर स्केप कराने के लिए वेलोसिटी देने में या काइनेटिक एनर्जी देने में खर्च होता है। तो यानी जो भी एनर्जी हम लोग का किसी एक मेटल सरफेस पर पड़ा, मान लिया जाए कि एच न्यू ऑफ एनर्जी पड़ा, तो ये दो पार्ट में खर्च हुआ। First is utilize to lose the electrons from the metal surface, इसको हम लोग कहते हैं वर्क फंक्शन। और सेकंड, जो इलेक्ट्रॉन्स लूज्ड हो गए इमिशन के लिए तैयार हो गया, उनको इतना काइनेटिक एनर्जी देना ताकि वो मेटल सरफेस से बाहर निकल जाए। यानी एच न्यू इक्वल्स टू हो गया हम लोग का phi plus half M V max का स्क्वायर। ठीक है, अब हम लोग जानते हैं वर्क फंक्शन को हम लोग लिख सकते हैं एच न्यू जीरो के बराबर, जहाँ पर न्यू जीरो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, तो ये वर्क फंक्शन को हम लोग एच न्यू जीरो से रिप्लेस कर दिया, तो हाफ एम वी मैक्स का स्क्वायर इक्वल्स टू हो जाएगा, एच कॉमन ले लेंगे तो न्यू माइनस न्यू जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो Einstein's Photoelectric effect था जो क्वांटम थ्योरी के आधार पर आइंस्टाइन ने एक्सप्लेन करने का कोशिश किया Photoelectric emission को। ठीक है, तो ये पहला Photoelectric effect का थ्योरी था और इसी के आधार पर आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज भी मिला था। ठीक है, अच्छा, अब इससे इम्पोर्टेंट कुछ बातें हम लोग समझते हैं। जैसे फर्स्ट क्या हम लोग देखें कि ये जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होता है वो हम लोग का ई भी जीरो के बराबर होता है, जहाँ भी जीरो स्टॉपिंग पोटेंशियल है। तो आइंस्टाइन का इक्वेशन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, देखा गया हाफ, यही था हम लोग का इक्वेशन जो फाइनल फॉर्म आया था, हाफ यहाँ से देखा गया तो हम लोग को मिल जाएगा हाफ एम वी मैक्स का स्क्वायर इक्वल्स टू हो जाएगा हम लोग का H nu minus phi, H nu minus phi. अब यहाँ पर हाफ वी मैक्स स्क्वायर की जगह पर ई वी जीरो रख सकते हैं, तो यहाँ से भी जीरो इक्वल्स टू हो गया, इसे डिवाइड कर देंगे तो H nu H E by nu H by E into nu minus phi by E. तो अगर इसको हम लोग इस एक स्ट्रेट लाइन के इक्वेशन से कंपेयर किया जाए, ये स्टॉपिंग पोटेंशियल का वेरिएशन हो गया विथ फ्रीक्वेंसी, तो यहाँ से अगर y equals to m x plus c से हम लोग इस इक्वेशन को कंपेयर करें तो देख रहे हैं कि ये स्टॉपिंग पोटेंशियल जो है, जैसे यहाँ पर y x के साथ वेरी करते हैं एक स्ट्रेट लाइन में, ये इंटरसेप्ट हो गया, ये स्लोप हो गया, तो उसी तरह से यहाँ पर हम लोग का स्लोप जो हो जा रहा है वो h बाई ई के इक्वल हो रहा है और इंटरसेप्ट जो है वो माइनस फाइव बाई ई के इक्वल हो रहा है। तो ये ग्राफ जो है कुछ हम लोग का इस तरह से मिलेगा। ये देखिए इंटरसेप्ट है, ये स्लोप हो गया एच बाई ई, फ्रिक्वेंसी जैसे जैसे हम लोग बढ़ाते जा रहे हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल बढ़ते जा रहा है, ये हम लोग का थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी हो गया। तो y equals to m x plus c से कंपेयर करके हम लोग आराम से इसका स्लोप h बाई ई से इंडिकेट कर सकते हैं और इंटरसेप्ट माइनस फाइव बाई ई से इंडिकेट कर सकते हैं। नेगेटिव इंटरसेप्ट है इसलिए ये नेगेटिव डायरेक्शन में हम लोग y एक्सिस का नेगेटिव पार्ट को काट रहा है माइनस फाइव बाई ई। ठीक है, अब नेक्स्ट हम लोग एक और बात समझते हैं। इधर से हम लोग जानते हैं कि फाई यानी वर्क फंक्शन इक्वल्स टू होता है H nu zero, nu zero जो है हम लोग का थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी है।
अब यहाँ से अगर हम लोग देखा जाए कि आइंस्टाइन इक्वेशन था, ये इतना equals to h nu minus phi था, ठीक है। आप तो यहाँ पर एच न्यू रहने दिया गया, फाई के जगह पर एच न्यू जीरो रख सकते हैं। यहाँ से ये हम लोग एच को कॉमन ले लिए, तो यहाँ से भी अगर काइनेटिक एनर्जी और फ्रीक्वेंसी का ग्राफ प्लॉट किया जाए तो इसको भी अगर y equals to m x plus c से कंपेयर किया जाए तो यहाँ पर m का वैल्यू हो जाएगा, मतलब फ्रीक्वेंसी और हम लोग काइनेटिक एनर्जी का ग्राफ प्लॉट कर रहे हैं तो m के जगह पर h मिल जाएगा और इंटरसेप्ट के जगह पर माइनस एच न्यू जीरो मिल जाएगा। तो ये भी एक स्ट्रेट लाइन होगा जिसका इंटरसेप्ट नेगेटिव होगा और स्लोप जो होगा h के बराबर होगा। तो यहाँ पर दिखाया गया, इधर फ्रीक्वेंसी प्लॉट किया जा रहा है, इधर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी, तो ये हम लोग का इंटरसेप्ट हो गया। वो फाइव जीरो से भी यहाँ फाइव जीरो या फिर हम लोग एच न्यू जीरो, हम लोग जानते हैं कि फाइव जीरो को हम लोग लिख सकते हैं एच न्यू जीरो से भी, तो वो फाइव जीरो भी माइनस फाइव जीरो या माइनस एच न्यू जीरो से इंडिकेट कर सकते हैं। और जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ते जाएगा आफ्टर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ये काइनेटिक एनर्जी हम लोग का बढ़ता मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ बातें रही आइंस्टाइन की थ्योरी की, लेनार्ड का कुछ हम लोग देखें और हर्ट्ज का कुछ ऑब्जर्वेशन देखें Photoelectric effect को एक्सप्लेन करने में, ठीक ना। थ्योरी के हिसाब से भी ये चैप्टर इम्पोर्टेंट है और सबसे इम्पोर्टेंट है कि यहाँ से कुछ प्रॉब्लम आता है, ठीक ना। ऑनर्स के थ्योरी में हम लोग का वही, अगर ये जैसे मान लिया जाए कि Photoelectric effect के लॉ लिखने के लिए देते हैं तो जो एक्सपेरिमेंट से ऑब्जर्वेशन मिले उनको हम लोग लॉ की तरह लिख सकते हैं। याद रखेंगे कहाँ कहाँ पर क्लासिकल थ्योरी या classical physics photoelectric effect को एक्सप्लेन करने में गड़बड़ हुआ ये। और सबसे इम्पोर्टेंट है आइंस्टाइन का Photoelectric equation, ठीक ना। आइंस्टाइन का Photoelectric equation अच्छे से समझ के तैयार कर लेंगे थ्योरी के लिए, ऑनर्स पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आ, इस टॉपिक पर जो भी क्वेश्चंस अभी तक प्रॉब्लम आए हुए हैं अलग-अलग एग्जाम में या आईआईटी जैम में बहुत बार ही आया हुआ है, तो आईआईटी जैम के अंदर आए हुए क्वेश्चन, कुछ ऑनर्स के प्रीवियस ईयर्स में अलग-अलग यूनिवर्सिटी में जो क्वेश्चन आया है उनको कवर करेंगे, और कुछ हम लोग सीयूईटी के लिए भी कुछ क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।